हेलो किड्स, हम लोग कक्षा ग्यारहवीं NCERT रसायन विज्ञान का दसवां चैप्टर पढ़ रहे हैं, एस ब्लॉक तत्व। इसके पिछले पहले वीडियो में मैंने आपको जनरल इंट्रोडक्शन बताया और कुछ उसके गुणधर्म पे हम बात कर रहे थे, तो हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं। परमाणु तथा आयनिक त्रिज्या, यहाँ तक मैं आपको पढ़ा दिया था और मैंने आपको ये बताया था कि जैसे ही हम ऊपर से नीचे जाते हैं परमाणु का आकार बढ़ते जाता है, क्योंकि उनमें कक्षकों की संख्या बढ़ते जाती है। लेकिन जैसे हम उसको आयन बना देते हैं, क्योंकि पहला और दूसरा समूह जो एस ब्लॉक तत्व हैं ये सभी अपने इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति रखते हैं और इलेक्ट्रॉन दे करके ये धन आयन बना लेते हैं। तो जब ये इलेक्ट्रॉन देकर धन आयन बना लेते हैं, जिसको केटायन भी कहते हैं, तो इनकी आयनिक त्रिज्या परमाणु की त्रिज्या से कम हो जाती है, क्योंकि एक तो ये बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन को दे देते हैं, उसके कारण से एक कक्ष कम भी हो जाता है, और दूसरा कारण है कि चूंकि उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कम और प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा हो जाती है, तो उसके कारण से प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच आकर्षण बल बढ़, बढ़ जाता है, और वो कारण है कि वो साइज को और छोटा कर लेता है। तो आयनिक त्रिज्या एनी हाउ परमाणु त्रिज्या से कम रहेगी <clears throat> इन दोनों समूहों में, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेने वाला परमाणु होता, जैसे कि क्लोरीन है, इलेक्ट्रॉन ले लेता है, वो क्लोराइड आयन बना लेता है, तो ऐसी स्थिति में उसकी आयनिक त्रिज्या बढ़ जाएगी, वो ऋण आयन बना करके आयनिक त्रिज्या बढ़ जाएगी। तो इसके बारे में हमने पिछले क्लास में डिटेल बात कर लिया है। अब है आयनन एंथैल्पी। आयनन एंथैल्पी का मतलब होता है कि जब वो अपना इलेक्ट्रॉन देगा और आयन बनाएगा तो उसके लिए उसे कुछ ऊर्जा हमको देनी पड़ेगी, वो कुछ ऊर्जा लेता है तभी वो इलेक्ट्रॉन देगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के प्रोटॉन से आकर्षण बल द्वारा जुड़ा हुआ है। उस आकर्षण बल को तोड़ने के लिए हमको उसे कुछ मात्रा में ऊर्जा देनी पड़ेगी। अब वो जितना आसानी से इलेक्ट्रॉन त्यागता है, हमें उतनी कम ऊर्जा देनी पड़ेगी। तो जैसे ही समूह से ऊपर से नीचे जाते हैं, चूँकि कक्षकों की संख्या बढ़ती है, इलेक्ट्रॉन जो है दूर होते जाते हैं नाभिक से, उनका आकर्षण बल कम हो जाता है, तो उनकी आयनन एंथैल्पी भी कम होगी। मतलब कि पहला जो एलिमेंट है लिथियम है, उसकी आयनन एंथैल्पी सबसे ज़्यादा रहेगी। उसके बाद लिथियम के बाद sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, इनकी आयनन एंथैल्पी क्रमशः कम होती जाएगी। क्यों? क्योंकि इनकी कक्षकों की संख्या बढ़ते जाती है, कक्षक दूर होते जाते हैं। जो अंतिम कक्षक है जिससे इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो नाभिक से दूर होते जाते हैं, इसी कारण से उनकी आकर्षण बल कम हो जाती है और उनको निकालना आसान हो जाता है। तो आयनन एंथैल्पी का मतलब है आवश्यक ऊर्जा जिसके द्वारा वो इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर प्रदान करेंगे।
क्षार धातुओं की आयनन एंथैल्पी का मान बहुत कम होता है। इसका एक कारण ये भी है कि वो अपना इलेक्ट्रॉन आसानी से देना चाहते हैं। वो अन, अपने अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉन को दे करके एक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करना चाहते हैं, क्योंकि अंतिम इलेक्ट्रॉन को देने के बाद जो उसके अंदर का कक्ष है वो पहले से भरा हुआ है, जैसे कि अक्रि-, अकृष्ट गैसों का होता है, इसलिए वो अंतिम इलेक्ट्रॉन को आसानी से दे देते हैं। उसके लिए उनको बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती, वो अपने आप दे देते हैं। यह वर्ग में लिथियम से सीजियम की ओर नीचे जाने पर कम होता जाता है, क्योंकि कक्ष बढ़ते जाते हैं और उनके जो आकर्षण बल है वो कम होते जाते हैं। इसका कारण यह है कि बढ़ते हुए नाभिकीय आवेश की तुलना में बढ़ते हुए परमाणु आकार का प्रभाव अधिक हो जाता है तथा बाह्यतम इलेक्ट्रॉन नाभिकीय आवेश द्वारा भली भांति परिरक्षित होते हैं। यहाँ पर एक और शब्द आपको लिखा है कि बाह्यतम इलेक्ट्रॉन नाभिकीय आवेश द्वारा भली भांति परिरक्षित होते हैं। इसका मतलब यह है कि बाहर वाले इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में दूसरे इलेक्ट्रॉन होते हैं, अंदर वाले कक्ष के इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो भी इनके और अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉन के बीच के आकर्षण बल को कम करने में मदद करते हैं। क्योंकि जैसे दो के बीच में आकर्षण बल है, अब बीच में कोई आ जाएगा तो आकर्षण बल कम हो जाएगा ना, बस ये सिद्धांत वहां पर लागू होता है। अब है जल योजन एंथैल्पी। जल योजन का मतलब ये होता है जब जल में ये घुलते हैं, जैसे सोडियम को आप जल में घोलोगे तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा वो। तो सोडियम आयन के साथ देखिए, जैसे कि आपको जल के बारे में पता है कि जल H2O जो होता है ये भी H ion और OH आयन में थोड़ा बहुत आयनित रहता है। जब आप सोडियम को जल में घोलोगे या डालोगे तो ये सबसे पहले सोडियम आयन बनाएगा। अब सोडियम आयन में चूंकि धन आयन है तो जल का जो ऋण आयन वाला पार्ट है, मतलब ये जो OH वाला पार्ट है, इनके साथ आकर्षण बल के द्वारा ये आसपास में ये जुड़ जाएंगे, बहुत सारे बहुत सारे आसपास में जुड़ जाएंगे। तो इस तरह से इनका जल योजन होता है, मतलब जल के आयंस के साथ या जल के अणु के साथ इनका जो बंध बनता है उसको हम कहते हैं जल योजन। और इस कार्य में चूंकि बंध बन रहा है, आकर्षण बल तैयार हो रहा है, तो कुछ ऊर्जा निकलेगी, समझ रहे हैं, जल योजन में कुछ ऊर्जा निकलती है, उसी को हम कह रहे हैं जल योजन एंथैल्पी। क्षार धातुओं की जल योजन एंथैल्पी आयनिक आकार के बढ़ने पर घटती जाती है।
क्योंकि जो छोटा एलिमेंट है, छोटा परमाणु है, वो किसी भी आयन को ज़्यादा बल के साथ आकर्षित करेगा। जैसे ओ एच आयन को ज़्यादा बल के साथ आकर्षित करेगा तो ज़्यादा ऊर्जा छोड़ेगा। और परमाणु का आकार बड़ा है तो किसी भी दूसरे आयन को कम आकर्षण बल के साथ जोड़ेगा तो उसकी आयनन एंथैल्पी, ए सॉरी, जलयोजन एंथैल्पी कम रहेगी। तो आप नीचे जाएंगे lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium की तरफ, तो ये आयनन एंथैल्पी के साथ साथ जलयोजन एंथैल्पी भी कम होते चली जाती है। लिथियम की जलयोजन की मात्रा अधिकतम होती है, इसलिए लिथियम के अधिकांश लवण जैसे lithium chloride twice H two O जल योजित होते हैं। ये देखिए जल के अणु इसके साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो जल के अणुओं का जुड़ना जलयोजन कहलाता है, क्योंकि उनके जो आयंस होते हैं ना वो उनके साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है। अब भौतिक गुण देखते हैं। तो आप देखेंगे कि क्षार धातु या क्षारीय मृदा धातु में भी आप देखेंगे तो उनके ज़्यादातर जो तत्व हैं lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, ये ठोस अवस्था में रहते हैं और ये मेटल हैं, मतलब धातु हैं। धातु होने का मतलब ये है कि वो उसके जो परमाणु हैं वो आसानी से इलेक्ट्रॉन देते हैं और धन आयन बना के रहते हैं। तो धातुओं की बड़ी विशेषता है कि उसके परमाणु परमाणु के रूप में न रह के वो धन आयन के रूप में रहते हैं और वो इलेक्ट्रॉन आसानी से दे देते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन चूँकि स्पेस में घूमते रहते हैं, वहीं पर जो अंतराकाशी अवकाश है वहाँ पर घूमते रहते हैं, और यही इलेक्ट्रॉन अगर हम उसमें विद्युत का संचालन करते हैं तो विद्युत को लेकर के आगे बढ़ता है। इसीलिए धातु जो होते हैं विद्युत के सुचालक होते हैं, क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन मुक्त अवस्था में रहते हैं, वही विद्युत का संचालन करते हैं। तो इनके भौतिक गुण जो होते हैं, लेकिन ये जो तत्व हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये थोड़े मुलायम धातु हैं, है ना। जैसे आप लोहे को देखते हो, एल्यूमिनियम है, ये सब ठोस धातु हैं, लेकिन इनके जो धातु हैं वो मुलायम धातु हैं, कोमल धातु हैं और आसानी से थोड़ा सा दब भी सकते हैं। क्षार धातुएं बहुत ही नरम, हल्की तथा चांदी के समान श्वेत होती हैं, बहुत चमकदार होती हैं। पता नहीं आपने सोडियम देखा है कि नहीं, ये हमारे प्रयोगशाला में, जो स्कूल की प्रयोगशाला होती है उसमें ये होते हैं थोड़े बहुत, अगर रखे होते हैं वहाँ तो देखने को मिलेगा। और उनको हम मिट्टी तेल में रखते हैं, केरोसिन ऑयल में। वो इसलिए क्योंकि अगर जल में आप डाल देंगे तो जल के साथ वो क्रिया करके तो तुरंत सोडियम हाइड्रोक्साइड बना देगा, और ऐसे खुला रख देंगे तो भी हवा के नमी से वो क्रिया कर लेता है। इसलिए सोडियम वगैरह को हम लोग मिट्टी तेल में रखते हैं। बड़ा आकार होने के कारण इनका घनत्व तो कम होता है, जो लिथियम से सीजियम की ओर नीचे जाने पर और कम होता जाता है। इनका घनत्व जो है कम रहता है, हल्की धातुएं हैं ये।
यद्यपि पोटेशियम धातु सोडियम की तुलना में हल्का होता है, क्षार धातुओं के गलनांक एवं क्वथनांक कम होते हैं, जो इन धातुओं के मात्र एक संयोजी इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति कारण इनके बीच दुर्बल धात्विक बंध को दर्शाते हैं। ज़्यादातर धातु आप देखेंगे जैसे लोहा है, एल्यूमिनियम है, कॉपर है, इनके गलनांक क्वथनांक काफ़ी उच्च होते हैं, इनको गलाना और उनको उबालना बहुत मतलब मुश्किल काम होता है, लेकिन इनका कम होता है क्योंकि ये कोमल धातु हैं और इनके आयंस के बीच में आकर्षण बल कम रहता है। बाकी धातु में आकर्षण बल ज़्यादा रहेगा क्योंकि वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन मुक्त करते हैं, ये कम इलेक्ट्रॉन मुक्त किए हैं इसलिए आकर्षण बल कम रहता है इनमें। क्षार धातुएं तथा इनके लवण, लवण जैसे सोडियम क्लोराइड है, पोटेशियम क्लोराइड है, ये लवण हैं। ऑक्सीकारक ज्वाला को अभिलाक्षणिक रंग प्रदान करते हैं। मतलब ये है कि अगर आप इनको जलाएंगे तो इनसे एक स्पेशल कलर निकलेगा, इनके ज्वाला से कलर निकलेगा। इनका कारण यह है कि ज्वाला की ऊष्मा इनके बाह्यतम इलेक्ट्रॉन को उच्च ऊर्जा स्तर पर उत्तेजित कर देती है। जब ये इलेक्ट्रॉन पुनः अपनी तलस्थ अवस्था में आते हैं तो इस स्पेक्ट्रम के दृश्य क्षेत्र में विकिरण उत्सर्जन करने के कारण ज्वाला को ये रंग प्रदान करते हैं। इनको समझने के लिए आप परमाणु संरचना वाली जो चैप्टर है ना उसमें जाएंगे तो बहुत अच्छा समझ में आएगा। जो परमाणु होते हैं उनके इलेक्ट्रॉन्स जिस जिस कक्षक में है उस कक्षक को उसकी हम तलस्थ अवस्था कहते हैं, ग्राउंड स्टेट कहते हैं। अब अगर आप उनको बाहर से ऊर्जा देते हैं तो इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करके अपने उच्च ऊर्जा वाले कक्ष में चले जाते हैं, लेकिन वो उत्तेजित अवस्था होती है, वो अधिक समय तक नहीं टिकती है, वो तुरंत अपनी उस ऊर्जा को वापस छोड़ के पुनः अपनी तलस्थ अवस्था में आ जाते हैं। तो ऊर्जा को अवशोषित तो किसी भी रूप में करते हैं, लेकिन जब उस ऊर्जा को वापस छोड़ते हैं ना तो एक निश्चित तरंग दैर्ध्य की प्रकाश के रूप में छोड़ते हैं, वही तरंग दैर्ध्य जो है प्रकाश जो है आपको दिखाई देगी। अब मान लो लाल वाले तरंग दैर्ध्य को छोड़ेगी तो लाल दिखाई देगी, नीले वाले में तो नीले, हरे वाले में तो हरे। तो गर्म करने पर या जलाने पर इनका विशेष रंग इसीलिए दिखता है क्योंकि इनके परमाणु के इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा में चले जाते हैं, फिर वापस निम्न कक्षा में आते हैं, तो उस ऊर्जा को वापस छोड़ते हैं किसी ज्वाला कलर के रूप में। अब ये सारणी देखिए क्या क्या रंग दिखाते हैं। तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, देखिए रंग क्या क्या दिखाते हैं। किरमिजी लाल 670, ये लाल कलर है, एकदम रेड कलर जो आपको उसमें दिखता है, वो जो सिग्नल होता है ना उसके जैसा लाल कलर होता है। पीला, पीला रंग है, ये 590 के आसपास ये तरंग दैर्ध्य है। तरंग दैर्ध्य आप समझते होंगे, इसको हम यहाँ पर नैनोमीटर में दिखा रहे हैं लेमडा के रूप में, लेमडा तरंगदैर्ध्य को दिखाती है, और ऐसे न्यू दिखाते हैं तो वो आवृत्ति को दिखाती है। ये सारी चीज़ें मैं परमाणु संरचना में पढ़ाया हूँ। एक और चीज़ बताना है कि मेरा ऐप आ गया है, आपको पता होगा, नीट मेंटर्स के नाम से। उनका मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको। आगे के वीडियोस जो हैं आपको सारे उसी ऐप में मिलेंगे। उसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ऐप डाउनलोड करके लॉगिन कर लेना है। उसमें आप स्टोर वाले पार्ट में जाएंगे तो वहाँ आपको अलग अलग कोर्सेज बने हुए दिखेंगे हिंदी और इंग्लिश में। तो रसायन विज्ञान कक्षा ग्यारहवीं लिखा हुआ हिंदी मीडियम का है, उसमें आप जाएंगे तो आपको सौ रुपये पे करने हैं, हंड्रेड रुपीज़। उस हंड्रेड रुपीज़ में आप सारे चैप्टर्स के सारे वीडियोस एक साल तक फ्री में देखेंगे और उसके अलावा आपको नोट्स भी मिलेंगे उसके अंदर। ये वो ऐप वाला जो है वो चार्ज ले रहा है सौ रुपये, मेरे तरफ से फ्री है सब कुछ। लेकिन उसका फ़ायदा ये है कि एक तो आपको नोट्स मिल जाएंगे अच्छी क्वालिटी के, दूसरा कि एडवर्टीजमेंट नहीं मिलेगा, और तीसरा आगे उसमें टेस्ट भी देने वाला हूँ मैं। तो तीन चार फायदे आपको सिर्फ सौ रुपये दे के साल भर की फैसिलिटी मिलने वाली है और सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। क्योंकि यूट्यूब से अब मैं अभी ये बारह सितंबर को नीट होने वाला है, उसके बाद मैं यूट्यूब से सारे वीडियो हटाने वाला हूँ और वो ऐप में आने वाला है, सारा वीडियो आ गया है। बस ये दसवां चैप्टर चल रहा है, उसके बाद तीन चार चैप्टर और हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। आप साल भर तक फ्री में देखेंगे। साथ में ये लाइव भी चल रहा है, उसी में आपको रोज़ लाइव देखने को मिलेगा। जो चैप्टर हम अब पढ़ रहे हैं वो सब लाइव। फिर जैसे ग्यारहवीं खत्म होगा बारहवीं का चालू होगा, है ना। तो एक क्लास को पूरा पढ़ने के लिए, एक साल तक पढ़ने के लिए सिर्फ सौ रुपये देने हैं आपको। उसमें नोट्स भी मिलेंगे, एडवर्टीजमेंट नहीं आएगा और टेस्ट भी मिलेगा आगे चल के। तो ये आपको बताना था। इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगा उसका लिंक, है ना, मेरे ऐप का। नीट मेंटर्स के नाम से आप टाइप करेंगे तो आपको तुरंत प्ले स्टोर में दिख जाएगा मेंटर्स, ठीक है। T O R S type करेंगे ज़रूर, है ना। तो पीले रंग का एक ऐसे स्टेथोस्कोप बना हुआ दिखेगा लोगो, वही मेरा ऐप है, उसमें आप जाएंगे, ठीक है। आ, सोडियम का पीले रंग का है, 590 के आसपास का है। पोटेशियम बैंगनी कलर देगा 766। ये आपको जो है ये तरंग दैर्ध्य जो है दिखाई नहीं देगा, ये वाला मतलब दिखाई देगा चूंकि वो बैंगनी रंग का रहेगा, लेकिन वो आ, मतलब ये हमारे दृश्य प्रकाश से थोड़े से ऊपर का रेंज हो जा रहा है, लेकिन फिर भी आपको दिखाई देगा। लाल बैंगनी ये भी 780 का है और नीला रंग फोर फोर फिफ्टी फाइव का है, ठीक है। अतः क्षार धातुओं को इनके ज्वाला परीक्षण के द्वारा पहचाना जा सकता है तथा इनकी सांद्रता का निर्धारण ज्वाला प्रकाश मापी फ्लेम फोटोमेट्री अथवा परमाणुवीय अवशोषण स्पेक्ट्रोमेट्री द्वारा किया जा सकता है। देखिए, पहली बात तो आप धातु की पहचान आप ज्वाला परीक्षण के द्वारा कर सकते हैं। इनकी सांद्रता का निर्धारण ज्वाला प्रकाश मापी, मतलब उसमें जो आप जला रहे हो उसमें उसकी सांद्रता कितनी है, मतलब उस, जैसे मान लो आप एक तत्व को आप जला रहे हो तो जरूरी नहीं कि वो शुद्ध तत्व हो, वो दूसरा भी हो सकता है, दूसरे तत्व मिले हो सकते हैं उसमें या दूसरे पदार्थ मिले हो सकते हैं। तो जो तत्व आप जानना चाहते हो उसकी सांद्रता कितनी है, इसको जानने के लिए आपको फ्लेम फोटोमेट्री का उपयोग करना पड़ेगा। ये क्या करता है, एक मशीन होता है जिसमें लाइट जाती है तो एनालाइज करके दिखा देता है कि उसमें उस तरंग दैर्ध्य की प्रकाश कितनी मात्रा में है, और वैसे ही दूसरा वाला भी। तो उससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो प्रकाश निकल रही है उसमें सोडियम या पोटेशियम जिसका आप जानना चाहते हो उनकी प्रकाश कितनी है, और बाकी दूसरी प्रकाश अलग से उसमें मिक्स है। तो दूसरी प्रकाश के बारे में भी आप जानना चाहेंगे तो वो भी ये बताएगा कि उसमें कौन-कौन से हैं। इन तत्वों को जब प्रकाश द्वारा विकिरित किया जाता है तब प्रकाश अवशोषण के कारण ये इलेक्ट्रॉन का परित्याग करते हैं। इसी गुण के कारण सीजियम तथा पोटेशियम का प्रयोग प्रकाश विद्युत सेल में इलेक्ट्रोड के रूप में किया जाता है। देखिए, इन पे जब प्रकाश डालते हैं अपन तो इनमें से इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं, क्योंकि वो प्रकाश को अवशोषित करके उससे ऊर्जा वो छोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये जब इलेक्ट्रॉन छोड़ेंगे तो उस इलेक्ट्रॉन में कुछ ऊर्जा रहेगी। आप लोग ये जो लिखा है यहाँ पर प्रकाश विद्युत सेल, फोटो इलेक्ट्रिक सेल, ये क्या होता है पता है? सोलर प्लेट एक प्रकार से, जिसमें सनलाइट पड़ता है तो विद्युत बनती है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी बनती है, उसी की बात कर रहा है। तो इनका प्रयोग हम उसी में करते हैं। उसमें क्या इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, उसमें ऊर्जा होती है, उस ऊर्जा का प्रयोग हम विद्युत के रूप में कर लेते हैं और इलेक्ट्रॉन वापस अपनी ऊर्जा देके चले जाता है। ठीक है, अब है रासायनिक गुण। इनकी रासायनिक गुण में क्या-क्या हो सकते हैं कि ऑक्सीजन के साथ कैसी क्रिया कर रहा है, है ना, या जल के साथ कैसी क्रिया कर रहा है, इन सब चीज़ों को हम इनके रासायनिक गुण में देखेंगे। बड़े आकार तथा कम आयनन एंथैल्पी कारण क्षार धातुएं अत्यधिक क्रियाशील होती हैं। इनकी क्रियाशीलता वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर क्रमशः बढ़ते जाती है। देखिए, किसी भी तत्व की क्रियाशीलता किस बात पर निर्भर है कि वो कितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है या ले सकता है या साझा कर सकता है। तो अगर वो आसानी से काम कर रहा है का मतलब वो ज़्यादा क्रियाशील है। क्षार धातुएं आसानी से एक इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, इसलिए ऐसे तत्वों के साथ जो आसानी से एक इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं उनके साथ ये आसानी से बंध बना सकते हैं। जैसे ये देते हैं और लेने वाला कौन है? Halogen group, fluorine, chlorine, bromine, iodine. इसलिए देखिए सोडियम क्लोराइड, पोटेशियम क्लोराइड क्यों बनते हैं? क्योंकि सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दिया आसानी से और क्लोराइड ने एक इलेक्ट्रॉन लिया आसानी से, तो दोनों का बंध बहुत अच्छे से बनेगा। देने वाले और लेने वाले का दोनों का गरज रहता है, तभी ये दोनों मिलके बंध बनाएंगे, नहीं तो नहीं बनाएंगे।
और जैसे ऊपर से नीचे आप जाते हो इनमें, तो इनमें इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता बढ़ती है, ये ज़्यादा आसानी से इलेक्ट्रॉन देते हैं ऊपर से नीचे जाने पर, इसलिए भी आ, ये आसानी से क्रिया करते हैं और ऊपर से नीचे जाने पर इनकी क्रियाशीलता बढ़ते जाती है। अब है वायु के साथ अभिक्रियाशीलता। पहला तो वायु में मुख्य चीज क्या होता है? वायु में मुख्य चीज होता है ऑक्सीजन, जिसके साथ कोई भी क्रिया करना पसंद करता है। दूसरा, हालांकि नाइट्रोजन और CO2 भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो तत्व हैं या ज़्यादातर जो पदार्थ हैं वो ऑक्सीजन के साथ ही जल्दी क्रिया करते हैं। क्षार धातुएं वायु की उपस्थिति में मलिन हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि वो ऑक्साइड बना लेते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए किस तरह से ऑक्साइड बना रहे हैं, और ये ऑक्साइड उनकी सतह के ऊपर एक स्तर के रूप में जम जाते हैं, इसलिए ये क्षार धातुएं मलिन हो जाती हैं, क्योंकि वायु की उपस्थिति में इन पर ऑक्साइड तथा हाइड्रोक्साइड की परत बन जाती है। ये ऑक्सीजन में तीव्रता से जलकर ऑक्साइड बनाती हैं। लिथियम और सोडियम क्रमशः मोनोऑक्साइड तथा पेरोक्साइड बनाते हैं, ये आपके हम देखेंगे। जबकि अन्य धातुओं द्वारा सुपर ऑक्साइड आयन का निर्माण होता है। ठीक है, सुपर ऑक्साइड आयन जो O2 minus बनता है, बड़े धन आयन जैसे पोटेशियम, रूबिडियम तथा सीजियम की उपस्थिति में स्थायी होते हैं। देखिए, लिथियम ऑक्सीजन के साथ मिलकर के लिथियम ऑक्साइड बना रहा है, आप देख सकते हैं Li2O। चूंकि ये एक इलेक्ट्रॉन देते हैं, ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए रहता है अपने अंतिम कक्ष को पूरा करने के लिए, इसलिए ये दो यहाँ पर परमाणु इसके साथ जुड़े हुए हैं। किसी में भी आप देखेंगे तो ज़्यादातर दो कम से कम रहेंगे, है ना। तो ये तो ऑक्साइड हुआ और ये पेरोक्साइड है। देखिए पेरोक्साइड जैसे आप H2O2 पढ़ते हैं, आपको ध्यान होगा, ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है, है ना। तो वैसे ही देखिए सोडियम जो है ऑक्सीजन के साथ मिलकर के सोडियम पेरोक्साइड बना रहा है। और एक सुपर ऑक्साइड कैसे बनेगा, तो जो मेटल है वो ऑक्सीजन के साथ मिलके MO2 super oxide बना सकता है, जैसे पोटेशियम सुपर ऑक्साइड, रुबिडियम या सीजियम सुपर ऑक्साइड। तो इनमें से सभी में सबसे कॉमन जो है सिंपल ऑक्साइड ही सबसे कॉमन रहता है, क्योंकि ये सबसे आसानी से बनने वाला है। इन सभी ऑक्साइडों में क्षार की ऑक्सीकरण अवस्था धन एक होती है। ऑक्सीकरण अवस्था के बारे में हमने परमाणु संरचना और परमाणु आबंध वाले चैप्टर्स में बहुत डिटेल पढ़े हैं। इनमें आपको पता होगा कि ऑक्सीकरण अवस्था का मतलब है कि वो कितने इलेक्ट्रॉन दे सकता है या ले सकता है, और कितने धन आयन या ऋण आयन बना सकता है, वही उसकी ऑक्सीकरण अवस्था है। अगर वो धन आयन बना रहा है, धन एक, धन दो, धन तीन, धन चार, का मतलब वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, और अगर वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो माइनस में बनेगा, तो माइनस ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगी। तो इनकी ऑक्सीकरण अवस्था धन एक होने का मतलब ये है कि ये एक इलेक्ट्रॉन आसानी से डोनेट कर रहे हैं। लिथियम अपवाद स्वरूप वायु में उपस्थित नाइट्रोजन से भी अभिक्रिया करके नाइट्राइड यानी एल आई थ्री एन बनाता है। देखिए, नाइट्रोजन जो है वो तीन इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है, उसके अष्टक में तीन इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इसलिए तीन लिथियम जो है जुड़ करके नाइट्रोजन के साथ बंध बनाता है और लिथियम नाइट्राइड बनाता है। अब सवाल ये है कि बाकी लोग क्यों नहीं बनाते हैं, तो उसके पीछे कारण ये है कि नाइट्रोजन के चारों तरफ जो स्पेस है उसमें ये तीन परमाणु आ जाने चाहिए, तब जाकर के वो जुड़ पाएंगे। भाई मान लो मेरे साथ तीन जुड़ना चाहते हैं तो मेरे आसपास जो जगह है उसमें तीनों आ पाएंगे तब तो जुड़ेंगे। तो चूंकि लिथियम सबसे छोटा है तो तीन लिथियम नाइट्रोजन के चारों तरफ का जो स्पेस है उसमें आ जाते हैं तो जुड़ जाते हैं। लेकिन फिर इसके ऊपर sodium, potassium, rubidium, caesium, francium ये आकार में बढ़ते जाते हैं और वो तीन सोडियम या तीन पोटेशियम उसके चारों तरफ नहीं आ पाते हैं, उनकी आकार बड़ी होती है, इसलिए तो वो बाकी नाइट्राइड नहीं बनाते हैं। तो लिथियम इस बारे में थोड़ा भिन्न स्वभाव वाला होता है। क्षार धातुओं को वायु तथा जल के प्रति उनकी अति सक्रियता के कारण साधारणतः केरोसिन में रखा जाता है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि सोडियम वगैरह जो होते हैं आपके लेबोरेटरी में, उनको हम मिट्टी तेल में, केरोसिन ऑयल में रखते हैं। अब यहाँ पर उदाहरण देखिए, के ओ टू यानी पोटेशियम सुपर ऑक्साइड में पोटेशियम की ऑक्सीकरण अवस्था क्या है। देखिए, हमेशा ध्यान रखिए कि सुपर ऑक्साइड में ऑक्सीजन जो होती है ओ टू माइनस होती है, ओ टू माइनस। तो उसके आधार पे अब हम बाकी की ऑक्सीकरण अवस्था निकालें तो सीधा सा मतलब है कि पोटेशियम की ऑक्सीकरण अवस्था धन एक ही आएगी, धन एक आएगी। क्या हुआ पता है इसमें कि जैसे ऑक्सीजन है, ये दो ऑक्सीजन है, ठीक है, तो ये ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन दूसरे को एक इलेक्ट्रॉन दे दिया है और पोटेशियम ने भी एक इलेक्ट्रॉन दिया है, तो ये जो है एक ऋण आयन के रूप में यहाँ पर डेवलप हो गया है। इसके कारण से वहाँ पर सुपर ऑक्साइड में भी पोटेशियम की या सोडियम या जो भी बनाएगा, सो, सुपर ऑक्साइड तो पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम ही बनाते हैं, इसके ऊपर वाले नहीं बनाते, तो इनमें भी ऑक्सीकरण अवस्था धन एक ही रहेगी क्योंकि ये न्यूट्रल हो जाते हैं। सीधा सा मतलब ये है कि ऑक्सीजन के ऊपर जितना माइनस चार्ज है ना, पोटेशियम के ऊपर उतना प्लस चार्ज रहेगा। आप इतना समझ लीजिए।
ठीक है। अब क्षार धातुओं के परमाणु एवं भौतिक गुण को दोबारा यहाँ पर एक चार्ट में बताया हुआ है। अभी तो हम रासायनिक गुण पढ़ने में आ गए हैं, लेकिन चलो एक बार इसको अपन थोड़ा सा देख लेते हैं। ये चार्ट थोड़ा सा पहले होना चाहिए था, रासायनिक गुण से पहले, थोड़ा सा बाद में लग गया, कोई बात नहीं, अपन देख लेते हैं इसको। तो परमाणु क्रमांक देखिए तीन, ग्यारह, उन्नीस, सैंतीस, पचपन और सतासी, ये आपके परमाणु क्रमांक है। ये आपको याद रखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसके बिना आप फिर उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं निकाल पाएंगे। परमाणु द्रव्यमान देखिए लिथियम का 6.94 है। एक बात आप ध्यान रखेंगे कि परमाणु द्रव्यमान का मतलब होता है प्रोटॉन की संख्या धन न्यूट्रॉन की संख्या, इन दोनों को परमाणु द्रव्यमान कहते हैं। तो भाई मान लो दो प्रोटॉन है और दो न्यूट्रॉन है तो चार आने चाहिए, या पांच आने चाहिए, या छः या तीन, ऐसा आना चाहिए। फिर ये दशमलव में क्यों आते हैं? तो दशमलव में इसलिए आते हैं क्योंकि इनके एक से ज़्यादा प्रकार के समस्थानिक होते हैं। समस्थानिक का मतलब है जिनके परमाणु द्रव्यमान अलग-अलग होते हैं। मान लो एक का परमाणु द्रव्यमान छः है, एक का सात है, मान लो दो समस्थानिक है, तो दोनों के बीच का साढ़े छः आएगा, ऐसा आप सोच रहे हो एवरेज निकालेंगे तो ऐसा नहीं है। एवरेज निकालने के लिए उनकी प्रकृति में कितनी प्रतिशतता पाई जाती है उसके आधार पे उनकी एवरेज निकाली जाती है। जैसे मान लो छः वाले की प्रतिशतता मान लो पचहत्तर प्रतिशत है, है ना, और सात वाले की उपस्थिति मान लो पच्चीस प्रतिशत है, तो फिर ये छः दशमलव सात पाँच के आसपास इसका परमाणु द्रव्यमान आएगा। मतलब दोनों के उपस्थिति को भी उसमें कंसिडर करते हैं कि उनकी उपस्थिति प्रतिशतता कितनी है, उसके आधार पे उनका दशमलव में परमाणु द्रव्यमान आता है। तो यहाँ पर आ, लिथियम का करीब करीब सात हम मानते हैं, 6.94, और सोडियम का हम 23 के आसपास मानते हैं, बाईस दशमलव नौ नौ। पोटेशियम का हम उनतालीस ही मानते हैं, 39.10, रूबिडियम का 80.5, 85.47, सीजियम का एक सौ बत्तीस दशमलव इक्यानवे नौ एक और फ्रांशियम का 223। लेकिन ये चूंकि अस्थायी है, रेडियो एक्टिव है, इसलिए ये आ, दूसरे तत्वों में बदल जाता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में हम बात कर चुके हैं कि हम किसी अक्रिय गैस के बाद का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसमें जोड़ देते हैं। जैसे कि हमने देखा था कि लिथियम का one S square, one S square, two S one ये लिथियम का होता है, और वन एस स्क्वायर जो है ये हीलियम का है। तो हम हीलियम को ब्रैकेट में लिख दें और टू एस वन लिख दें तो ये हो जाएगा लिथियम का। समझ रहे हैं, one S square two S, ये पहले भी क्लास में बताया हूँ, पिछले क्लास में, है ना।
वैसे सोडियम का नियान के बाद थ्री एस वन हो जाएगा, बाकी पहले वाला नियान जैसा रहेगा। पोटेशियम का आर्गन जैसा, क्रिप्टान जैसा, रुबिडियम का, जिनान जैसा और रेडॉन जैसा। तो इसमें देख सकते हैं आप कि S one S one S one S one ही आएगा, ठीक है। तो ये जो है देखिए, ये टू एस वन आ रहा है, एक मिनट, ये टू एस वन आ रहा है, three S one, four S one, five S one, six S one और सेवन एस वन। और इनके जो आसपास के जो वो हैं अक्रिय गैस, उनका हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पहले लिखा है। ये चीज़ें कैसे लिखते हैं इसको पिछले क्लास में भी मैंने आपको बताया है, आप पिछले क्लास से देखना शुरू करें इसको तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। आयनन एंथैल्पी मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमको कितनी ऊर्जा देनी पड़ेगी, तो ये किलो जूल में पर मोल ऊर्जा के दिखाया है। और ऊपर से नीचे जाने पर हमको कम ऊर्जा देनी पड़ेगी क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन को आसानी से त्याग सकते हैं, इसलिए हमको कम ऊर्जा देनी पड़ती है। तो यहाँ पर लिथियम के लिए हमको 520 किलो जूल देना पड़ रहा है, नीचे जाएंगे कम देना पड़ेगा, तो देखिए चार सौ छियानवे, चार सौ उन्नीस, चार सौ तीन, तीन सौ छिहत्तर और तीन सौ पचहत्तर लगभग बराबर। तो ये आयनन एंथैल्पी ऊपर से नीचे कम होते जाती है, इलेक्ट्रॉन चूंकि दूर होते जाते हैं नाभिक से तो उनकी आकर्षण बल कम होते जाती है। जल योजन एंथैल्पी का मतलब है जल के साथ जुड़ेंगे तो कितनी ऊर्जा निकलेगी, ठीक है। आयनन एंथैल्पी धन में है और जल योजन एंथैल्पी ऋण में है। इसके पीछे कारण यह है कि जब आप आयनाइज करते हैं, आयनन करते हैं, इलेक्ट्रॉन को निकालना चाहते हैं तो वो ऊर्जा ग्रहण करेगा, इसलिए ग्रहण करेगा तो उसकी ऊर्जा बढ़ेगी, बढ़ेगी तो प्लस में लिखेंगे उस एलिमेंट की, उस परमाणु की। लेकिन जब आप जल के साथ जोड़ते हो तो कुछ ऊर्जा निकल जाती है, जब ऊर्जा निकलती है तो उस परमाणु की ऊर्जा कम होती है, इसलिए हम उसको माइनस में लिखते हैं। हमेशा ध्यान रखेंगे, ऊर्जा अगर कहीं पर अंदर जा रही है तो हम उसे धन में लिखेंगे और अगर ऊर्जा बाहर निकल रही है तो हम उसे ऋण में लिखेंगे। तो यहाँ पर जल योजन एंथैल्पी भी कम होते जाती है, ऊर्जा कम निकलते जाती है, ऊपर से नीचे जाएंगे तो जल के साथ जोड़ने पर ऊर्जा कम निकलती है, है ना। धात्विक त्रिज्या ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ेगी क्योंकि कक्षकों की संख्या बढ़ती है। तो यहाँ पर पिकोमीटर में देख सकते हैं एक सौ बावन, एक सौ छियासी, दो सौ सत्ताईस, दो सौ अड़तालीस, दो सौ पैंसठ, है ना। तो धात्विक त्रिज्या बढ़ी, क्यों? कक्षकों की संख्या बढ़ी। लेकिन इनकी आयनिक त्रिज्या अपने धात्विक त्रिज्या से कम होगी, क्यों? क्योंकि बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन को आपने निकाल दिया तो एक कक्ष कम हो गया, पहला चीज उसके कारण से छोटा हो गया। दूसरा कि इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा ताकत से आकर्षित कर रहे हैं इसलिए और छोटा हो जाएगा, है ना, कम हो गया इलेक्ट्रॉन तो ज़्यादा ताकत से आकर्षित करेंगे। तो इनकी देख सकते हैं कि अपने धातु से तो कमी हो जाते हैं इनकी जो आयनिक त्रिज्या है वो धात्विक त्रिज्या से कम हो जाएगी, लेकिन ऊपर से नीचे जाने पर ये भी ऐसी बढ़ती है, जैसे धात्विक त्रिज्या बढ़ी है वैसे ही बढ़ते जाती है। गलनांक और क्वथनांक ऊपर से नीचे जाएंगे तो थोड़ी कम हो जाती है, क्यों? क्योंकि उनकी डेंसिटी और कम हो जाती है, है ना। तो ये देखिए, ये गलनांक है चार सौ चौवन, तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ छत्तीस, ये केल्विन में है, ध्यान रखेंगे। केल्विन का मतलब ये है कि अगर जीरो डिग्री सेल्सियस है कहीं पर, जीरो डिग्री सेल्सियस, तो इसका मतलब है कि दो सौ तिहत्तर केल्विन है। मतलब केल्विन का मतलब है कि उसमें से दो सौ तिहत्तर घटाओगे तो उतना डिग्री सेल्सियस आएगा, और डिग्री सेल्सियस में दो सौ तिहत्तर जोड़ दोगे तो केल्विन आएगा। जैसे कि चार सौ चौवन केल्विन है, आप इसको डिग्री सेल्सियस में निकालना चाहते हो तो इसमें दो सौ तिहत्तर को घटा दो तो डिग्री सेल्सियस आ जाएगा ये, इसका ये मतलब है, है ना। तो ऊपर से नीचे जाने पर इनके गलनांक और इनके क्वथनांक कम होते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि गलनांक और क्वथनांक में कितना अंतर है। चार सौ चौवन में गल जाता है, लेकिन सोलह सौ पंद्रह में जाके उबलता है ये। गलनांक मतलब पिघल जाना और क्वथनांक मतलब उबल जाना। तो पिघलता है चार सौ चौवन में, लेकिन उबलता है सोलह सौ पंद्रह में। वैसे इनको भी आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी दोनों का ऊपर से नीचे जाने पर कमी आ रही है गलनांक और क्वथनांक में। घनत्व भी आप देखेंगे तो घनत्व देखिए, लिथियम का घनत्व, फिर उसके बाद इनका घनत्व, इनका घनत्व, इनका घनत्व लगभग बढ़ रहा है। एक आध को थोड़ा सा सिस्टम को थोड़ा बहुत चेंज आपको अपवाद तो मिलेगा ही। तो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में घनत्व जो है आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, बस एक जगह यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है, थोड़ा सा चेंज है। मानक विभव, इलेक्ट्रोड विभव, देखिए इलेक्ट्रोड विभव का मतलब है कि वो जो धन आयन है वो इलेक्ट्रॉन लेके नॉर्मल परमाणु बनाने के लिए कितनी ऊर्जा या कितनी जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, कितनी करंट वो देगी या लेगी, ठीक है, इसका ये मतलब है। तो चूंकि ये सभी इलेक्ट्रॉन दे के धन आयन बनाना पसंद करते हैं, इलेक्ट्रॉन लेके वापस धन आयन को वापस परमाणु बनाना पसंद नहीं करते हैं। जबकि जो हम मानक विभव मानते हैं ना, इलेक्ट्रोड विभव, इसमें धन आयन का इलेक्ट्रॉन लेके नॉर्मल परमाणु बनाने की क्षमता के बारे में बात करता है। तो ये क्षमताएं देखिए माइनस में है। इनका मतलब ये है कि धन आयन से वापस परमाणु बनाना ये पसंद नहीं करेंगे, माइनस में है, बल्कि ये परमाणु से इलेक्ट्रॉन दे के धन आयन बनाना ज़्यादा पसंद करेंगे, तब ये प्लस में होता। लेकिन हमेशा ध्यान रखेंगे मानक विभव इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता को दिखाता है, इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता को नहीं दिखाता है, इसलिए हम इसको माइनस में लिखे हैं, है ना। ये इलेक्ट्रॉन लेना पसंद नहीं करते, देना पसंद करते हैं। जबकि आप इसी को फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में जाते तो उनमें यही चीज़ें प्लस में दिखती, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करते हैं, है ना। और स्थल मंडल में प्राप्ति ये पीपीएम में हम निकालेंगे, पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन। और पार्ट्स पर मिलियन का मतलब है कि 10 लाख अणुओं में इनके कितने अणु हैं प्रकृति में, ठीक है। तो स्थल मंडल में जैसे भूमि में आप देखेंगे तो लिथियम 18 है और सोडियम जो है, देखिए लिथियम पीपीएम में हम निकाले हैं कि मतलब जमीन के मृदा में 10 लाख अणु मृदा के आप निकाल लीजिए, 10 लाख कण आप निकाल लीजिए मृदा के, उसमें सिर्फ 18 कण लिथियम के रहेंगे, ठीक। लेकिन सोडियम और पोटेशियम की मात्रा को हम लोग प्रतिशत भार में निकालते हैं। जैसे कि मान लो आप 100 किलो मिट्टी तौल लेते हो, 100 किलो मिट्टी, तो उसमें सोडियम जो है दो दशमलव दो सेवन टू सेवन दो सात, दो दशमलव दो सात किलो निकलेगा। मतलब 100 किलो मिट्टी में सोडियम इतने किलो निकलेगा और पोटेशियम इतने किलो निकलेगा, प्रतिशत है, ठीक है। उसके बाद इनकी जो मात्रा है ये पुनः जो है पीपीएम में है, तो बहुत कम है, आप देख सकते हैं, लेकिन लिथियम से तो ये ज़्यादा ही है, रूबिडियम, सीजियम लिथियम से भी कम है, और फ्रांसियम जो है ये तो नहीं के बराबर है। क्यों? क्योंकि फ्रांसियम अपने आप में एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, इसलिए इसकी मात्रा बहुत कम रहती है वहाँ पर, ठीक है। तो हम अभी इससे पहले यहाँ पर रासायनिक गुण पढ़ रहे थे, तो पहला रासायनिक गुण आपने पढ़ा कि वो ऑक्सीजन के साथ कैसे बना रहे थे, तो ज़्यादातर ऑक्साइड बनाते हैं, पेरोक्साइड बनाते हैं, कुछ सुपर ऑक्साइड बनाते हैं। और सुपर ऑक्साइड में भी ऑक्सीजन की चूंकि माइनस वन है तो वहाँ पर पोटेशियम की भी प्लस वन रहेगी या किसी की भी। Super oxide, potassium, rubidium, caesium बनाते हैं। इसके अलावा अगला देखते हैं जल के साथ अभिक्रिया कैसे करते हैं, है ना। तो ये जितने भी क्षार धातु हैं और इसके बाद क्षारीय मृदा धातु भी हम देखेंगे, वो जब जल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो वो हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। इसलिए सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड आपको बहुत आसानी से मिलते हैं, क्योंकि ये आसानी के साथ वहाँ पर हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, ठीक है। तो क्षार धातुएं जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोक्साइड एवं हाइड्रोजन बनाती हैं।
डाई हाइड्रोजन बनाती है, है ना। तो ये देखिए टू एम है और ट्वाइस एच टू ओ है, तो ये धन आयन और ये ऋण आयन, यानी कि ये ऑक्साइड बन गया और ये हाइड्रोजन गैस निकल गई। अब देखिए एक चीज, सोडियम को जब आप जल में डाल देते हैं तो आग पकड़ लेती है। पता है क्यों? क्योंकि एक तो इसकी जल योजन ऊर्जा ज़्यादा होती है और ज़्यादा ऊर्जा छोड़ती है, साथ में वो हाइड्रोजन छोड़ रही है, तो उस हाइड्रोजन में आग लग जाती है, इतनी ज़्यादा ऊर्जा उसमें निकलती है। तो उसी आग के कारण से सोडियम जो है आग पकड़ लेती है पानी में डालने पर। यद्यपि लिथियम के इलेक्ट्रोड विभव का मान अधिकतम ऋणात्मक होता है, परंतु जल के साथ इसकी अभिक्रियाशीलता सोडियम की तुलना में कम है, क्योंकि ये आकार में छोटा होता है। जबकि सोडियम के इलेक्ट्रोड विभव का मान अन्य क्षार धातुओं की अपेक्षा न्यून ऋणात्मक होता है। देखिए यहां पर आप देखिए मानक इलेक्ट्रोड विभव सबसे माइनस में लिथियम है, ठीक है, और सबसे ये वाला जो माइनस में कम जो नंबर आ रहा है वो सोडियम का है। देखिए इसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है, 2.9 है और इसका 2.7 है। सोडियम का माइनस चार्ज सबसे कम है इलेक्ट्रोड विभव का। लिथियम के इस व्यवहार का कारण इसके छोटे आकार का तथा अत्यधिक जलयोजन ऊर्जा का होना है। मतलब ये है कि लिथियम की तुलना में सोडियम ज़्यादा आसानी से जलयोजित होगा, क्योंकि वो लिथियम छोटे आकार का है और उसको जल के साथ जुड़ने के लिए ज़्यादा ऊर्जा छोड़नी पड़ेगी और उतनी ऊर्जा उपलब्ध नहीं हो पाती है छोड़ने के लिए, इसलिए वो जल्दी से जल योजन नहीं करता है। लेकिन गर्म जल, उबलते जल में आप डालोगे तो ज़रूर वो, अ, जलयोजन करेगा, है ना। अन्य क्षार धातुएं जल के साथ विस्फोटी अभिक्रिया करती हैं, विस्फोटक अभिक्रिया हो जाएगी वहां पर। मतलब जैसा मैंने बताया था कि सोडियम जो है आग पकड़ लेता है, तो ज़्यादा सोडियम डाल दोगे तो विस्फोट टाइप का हो जाएगा वहां पर। ये क्षार धातुएं प्रोटॉन दाता जैसे कि एल्कोहल, गैसीय अमोनिया, एल्के, एल्काइन आदि से भी अभिक्रिया करती हैं। प्रोटॉन दाता का मतलब होते हैं जो हाइड्रोजन आयन देते हैं, उनको प्रोटॉन दाता कहते हैं। प्रोटॉन का मतलब होता है हाइड्रोजन आयन। तो यहाँ पर एल्कोहल भी दे सकता है, अमोनिया एन एच थ्री, ठीक है, और एल्काइन, एल्काइन जो है सी एच सी एच, ये एक एल्काइन है जिसको हम कहते हैं एथाइन, ये हाइड्रोजन आयन दे सकते हैं।
दूसरा है, नेक्स्ट है डाई हाइड्रोजन से अभिक्रियाशीलता। ये हाइड्रोजन के साथ कैसे अभिक्रियाशीलता दिखाएंगे? तो ये हाइड्रोजन के साथ क्रिया करके हाइड्राइड बनाते हैं, मेटल हाइड्राइड। और ये जो मेटल हाइड्राइड है ना, ये उत्प्रेरक के रूप में हम उपयोग करते हैं विभिन्न जगहों पे, जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये आप देखे होंगे कई जगह लिखा रहता है कि इसका उपयोग हम उत्प्रेरक के रूप में कर रहे हैं, ऐसा। तो हाइड्राइड जो है उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग होते हैं। लगभग 673 केल्विन में और लिथियम जो है 1073 केल्विन में, मतलब अगर आप इसको डिग्री सेल्सियस में कहोगे तो ये 400 डिग्री सेल्सियस हो गया, ठीक है। और ये कितना हो गया, ये 800 डिग्री सेल्सियस हो गया, मतलब इतना गर्म करना पड़ेगा आपको। तब क्षार धातुएं डाई हाइड्रोजन से अभिक्रिया कर हाइड्राइड बनाती हैं। सभी क्षार धातुओं के हाइड्राइड ठोस एवं आयनिक होते हैं। इन हाइड्राइडों के गलनांक उच्च होते हैं। ये देखिए हाइड्राइड बना लिया टू एम एच टू, ये twice M plus H minus, है ना। हाइड्राइड का फार्मूला आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। नेक्स्ट है हेलोजन से अभिक्रिया। तो भाई हेलोजन से तो बहुत अभिक्रिया करेंगे, क्यों? क्योंकि हेलोजन इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हैं, ये इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं। सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, सोडियम क्लोराइड बन जाएगा बहुत अच्छे से, है ना। क्षार धातुएं हेलोजन से शीघ्र प्रबल अभिक्रिया करते हैं और ionic halide M plus X minus, halogen को हम एक्स से दिखाते हैं और एम जो है मेटल है आपका, सोडियम पोटेशियम रुबिडियम, है ना। हालांकि लिथियम के हैलाइड आंशिक रूप से सहसंयोजक होते हैं, क्योंकि लिथियम छोटे साइज का है ना, वो इलेक्ट्रॉन उतना आसानी से देता नहीं है, बल्कि साझा टाइप का करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन को दे देगा जरूर, लेकिन कुछ अपने तरफ खींच के रखता है, तो थोड़ा सहसंयोजक गुण उसमें आ जाते हैं। अगर आपने आयनिक बंध वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है तो उसके वीडियोस भी अवेलेबल हैं, आप उनको जरूर पढ़िए। आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें सौ रुपये पे करके परचेस कर लीजिए, आपको फ्री माइंड से सारे वीडियोस उसमें बढ़िया से देखने को मिलेंगे, है ना। और साथ में नोट्स, बहुत अच्छी क्वालिटी का नोट्स दिया हुआ है उसमें, वो आपको फ्री मिलने वाला है। इसका कारण लिथियम की उच्च ध्रुवण क्षमता है। ध्रुवण क्षमता का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन के को खींचना अपने तरफ, ताकि धनायन ऋणायन बन सके वहां। धन आयन के कारण ऋण आयन के इलेक्ट्रॉन अभ्र का विकृत होना ध्रुवणता कहलाता है। अब ये क्या लिखा है देखिए, जैसे लिथियम ने एक इलेक्ट्रॉन मान लो क्लोराइड को दे दिया, क्लोरीन को दे दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने क्लोरीन को दिया, क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, लेकिन लिथियम छोटे आकार होने के कारण से इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा अपने तरफ खींच के रखता है, तो इसमें थोड़ा सा खिंचाव आ जाता है, तो इसका जो धन आयन है उसकी मात्रा कम हो जाएगी, इसके ऋण आयन की मात्रा कम हो जाएगी, इसका ये मतलब है।
ध्रुवणता, ध्रुवणता का मतलब है कि उसमें कोई चार्ज, अपोजिट चार्ज डेवलप हो जाना, ये ध्रुवणता कहलाती है। लिथियम आयन का आकार छोटा है, अतः यह हैलाइड आयन के इलेक्ट्रॉन नभ को विकृत करने की अधिक क्षमता दर्शाता है। इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो होता है उसको अपने तरफ खींच लेता है। चूंकि बड़े आकार का ऋणायन आसानी से विकृत हो जाता है, इसलिए लिथियम आयोडाइड सहसंयोजक प्रकृति की सबसे अधिक दर्शाती है। ठीक है, लिथियम आयोडाइड ये बना। अब इसमें क्या हुआ कि आयोडीन की आकार बहुत बड़ी है, उसने इलेक्ट्रॉन ले तो लिया लेकिन अपने इलेक्ट्रॉन को संभाल नहीं पा रहा है, वो लिथियम की तरफ वापस आकर्षित हो रहे हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन क्लाउड लिथियम की तरफ चला गया, तो उसमें थोड़ा सहसंयोजक प्रकृति आ गई। अपचायक प्रकृति देखिए, अपचयन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन जुड़ना और अपचायक का मतलब है इलेक्ट्रॉन को दे करके सामने वाले का अपचयन करना। जैसे कि मान लो ये अपचायक है तो इसका अपचयन करेगा, कैसे करेगा? इलेक्ट्रॉन दे करके। क्योंकि क्षार धातु आसानी से इलेक्ट्रॉन देते हैं, इसलिए सामने वाले का आसानी से ये अपचयन कर देते हैं। क्षार धातुएं प्रबल अपचायक के रूप में कार्य करती हैं, जिनमें लिथियम प्रबलतम एवं सोडियम दुर्बलतक अपचायक हैं। मानक इलेक्ट्रोड विभव जो अपचायक क्षमता का मापक है, संपूर्ण परिवर्तन का प्रतिनिधित्व करता है। तो मैंने पहले ही बताया है, इलेक्ट्रोड विभव में अगर वो माइनस चार्ज दिखा रहा है का मतलब वो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा देने की प्रवृत्ति रखते हैं, और अगर वो धन आवेश दिखा रहा है तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा लेने की प्रवृत्ति रखते हैं। एक उसका पूरा एक चार्ट है, एक सीरीज है। ठीक है, तो लिथियम चूंकि सबसे ज़्यादा माइनस चार्ज दिखा रहा है, मतलब वो सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन इन लोगों को देगा अपचयन करने के लिए। ये देखिए, ये सॉलिड है मेटल और ये गैस में बनेगा पहले ऊर्ध्वपातन एंथैल्पी, मतलब कि पहले सॉलिड से गैस बनेगी, फिर एक गैस के जो परमाणु हैं वो इलेक्ट्रॉन दे करके अपना धन आयन बना लेगा और इस इलेक्ट्रॉन को दूसरे को दे करके अपचयन कर लेगा। तो पहले तो आपको इसको गर्म करके भाप बनाना पड़ेगा, फिर और गर्म करके इससे इलेक्ट्रॉन मुक्त करना पड़ेगा। इन दोनों की अपनी प्लस एंथैल्पी होती है, ये एंथैल्पी ले करके, एनर्जी ले करके ये बनाएंगे। ठीक है, तो M plus H two O के साथ जुड़कर M plus aqueous बना रहा है, तो ये जल योजन हो रहा है। ठीक है, जल योजन मैं पहले ही बता चुका हूं, जल के साथ जुड़ना जल योजन है, इसमें ऊर्जा मुक्त होती है। अभी तक आपने जो किया उससे ऊर्जा अवशोषित हो रही थी, यहाँ पर इन दोनों प्रक्रिया में वो ऊर्जा ग्रहण कर रहा था, लेकिन इस प्रक्रिया में ऊर्जा को वो मुक्त करेगा।
लिथियम आयन का आकार छोटा होने के कारण इसकी जल योजन एंथैल्पी का मान अधिकतम होता है, जो इसके उच्च ऋणात्मक विभव, इलेक्ट्रोड विभव का मान तथा इसके प्रबल अपचायक होने की पुष्टि करता है। जल योजन ऊर्जा लिथियम की सबसे ज्यादा है। ठीक है, अब देखिए यहां पर क्लोराइड का क्लोराइड आयन बनाने के लिए इलेक्ट्रोड विभव का मान धन में है। देखिए, मतलब ये आसानी से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना चाहता है ऋण आयन बनाने के लिए। आयोडीन का भी धन में ही रहेगा लेकिन कम है। देखिए ये क्लोरीन से आयोडीन की कम है, ठीक है। और सिल्वर आयन का भी सिल्वर बनाना, ये चांदी है एजी अर्जेंटम है ना, तो सिल्वर आयन का भी सिल्वर बनाने की क्षमता प्लस में है, लेकिन सोडियम आयन का सोडियम बनाने की क्षमता माइनस है, और लिथियम आयन का भी लिथियम बनाने की क्षमता माइनस में है और ज़्यादा है। तो निम्नलिखित को उनकी घटती हुई अपचायक क्षमता के अनुसार व्यवस्थित करें। तो जिसकी माइनस चार्ज सबसे ज़्यादा है वो सबसे प्रबल अपचायक है, तो सबसे प्रबल अपचायक होगा लिथियम, ठीक है, उससे कम होगा सोडियम, ठीक, और उससे कम होगा आपका ये 53 वाला, ये है आयोडीन के लिए, और उससे कम रहेगा ये, है ना, प्लस पॉइंट सेवन नाइन, और उससे कम रहेगा ये। तो कम होते में कैसा है, तो कम होते में हुआ लिथियम, फिर सोडियम, फिर आपका आयोडीन, फिर सिल्वर, फिर क्लोरीन। चलिए देखते हैं, देखिए लिथियम, सोडियम, आयोडीन, सिल्वर और क्लोरीन एकदम करेक्ट आया है जो हमने अभी देखा था। ठीक है, इसके बाद वाले के जो गुण हैं, रासायनिक गुण, हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you, bye.